दोस्तों, यदि आप एक इंश्योरेंस एजेंट हैं तो मेरा आपसे एक छोटा सा सवाल है कि आपने इंश्योरेंस फील्ड को ही क्यों चुना, यानी आपने इंश्योरेंस बेचने का ही काम क्यों चुना? अब दोस्तों, हो सकता है कि आप में से ज़्यादातर लोग ये जवाब दें, ये कहें कि हम लोगों का भला करना चाहते थे, उनके परिवार को आर्थिक रूप से सुरक्षित करना चाहते थे, उन्हें फ़ायदा देना चाहते थे, हम समाज का भला करना चाहते थे, इसीलिए हमने इंश्योरेंस फील्ड को चुना। तो दोस्तों, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि जब आप इंश्योरेंस एजेंसी ले रहे थे तो कहीं ना कहीं आपके माइंड में ये विचार था कि यार हमें इतना कमीशन मिलेगा, हम इतना पैसा कमाएंगे। तो देखा जाए तो इंश्योरेंस फील्ड में आने का जो आपका पहला मकसद था वो पैसा कमाने का ही था। आप भले ही इस बात को बताएं या ना बताएं, लेकिन आप पैसा कमाना चाहते थे और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहते थे। अब दोस्तों, मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि क्या आपने इंश्योरेंस फील्ड में आने के बाद उतना पैसा कमाया जितना आपने सोचा था? अब दोस्तों, ज़्यादातर लोग आप में से यही कहेंगे कि नहीं, हम उतना पैसा तो नहीं कमा पाए, और आप में से ज़्यादातर लोग तो ये कहेंगे कि हम अपनी इंश्योरेंस एजेंसी को बचाने के लिए छोटा सा टारगेट ही पूरा कर लें तो वही बहुत बड़ी बात होगी। तो उतना पैसा कमाना जितना कि हमने सोचा था इंश्योरेंस एजेंसी लेते समय, वो तो बहुत बड़ी बात हो चुकी है। तो दोस्तों, आप अपनी इंश्योरेंस एजेंसी से पैसा कमा पाएँ, इसीलिए आपको मोटिवेट करने के लिए मैंने ये छोटा सा वीडियो बनाया। तो दोस्तों, मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि आपने इंश्योरेंस एजेंसी लेते समय जो विचार किया था, जो आपके मन में मकसद था कि आप इंश्योरेंस एजेंसी के जरिए खूब पैसा कमाएंगे, वो बात आज भी आपके मन में होना चाहिए। आपके मन में ये होना चाहिए कि मैं इंश्योरेंस फील्ड में बहुत सारा पैसा कमाऊंगा। और यदि बात है समाज की भलाई का या लोगों को व उनके परिवार को आर्थिक रूप से सुरक्षित करने का, उन्हें फ़ायदा देने का, तो वो तो लोगों को मिलेगा ही मिलेगा। क्योंकि दोस्तों, आप इस बात को अच्छे से जानते हैं कि हर व्यक्ति पैसा कमाने के लिए घर से निकलता है, लेकिन उसके जरिए कुछ ना कुछ सेवा समाज के लोगों के लिए होती ही होती है। वैसे ही यदि आप इंश्योरेंस फील्ड में हैं और आप भी यदि पैसा कमाने के लिए घर से निकलते हैं तो कहीं ना कहीं आपके इस काम से लोगों के परिवार को आर्थिक सुरक्षा मिलेगी, या कई लोगों को उनके रिटायरमेंट में पेंशन मिलेगी, या उनके बच्चों के एजुकेशन के समय या उनकी मैरिज के समय उन्हें एक लमसम अमाउंट मिलेगा। तो देखा जाए तो जाने या अनजाने आप समाज का भला करेंगे ही करेंगे। लेकिन रही बात आपके भले की यानी आपके कमाई की, तो ये बात आपके मन में होना ही चाहिए कि आपने इंश्योरेंस एजेंसी ली थी तो पैसा कमाने के लिए लिया था और आपको खूब पैसा कमाना है। आपको ये बात अपने मन में हमेशा रखना ही है और आपको इस बात को मन में रख के अपने इंश्योरेंस एजेंसी में काम करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, यदि आप कहीं पर भी देख लें, आप किसी गांव में चले जाएं, आप किसी शहर में चले जाएं, या आप किसी मंदिर चले जाएं, किसी मस्जिद चले जाएं, आप किसी भी जगह चले जाएं, वहाँ कहीं ना कहीं जो भी मार्केटिंग होती है, कुछ भी प्रोडक्ट बेचने की बात की जाती है, कुछ भी पूजा विधि बेचने की बात की जाती है, तो यानी देखा जाए तो हर जगह मार्केटिंग हो रही है, हर जगह लोग पैसा कमाने की बात कर रहे हैं। हाँ, ये बात अलग है कि जाने अनजाने लोगों का भला होता है, फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि आप अपनी इंश्योरेंस की एजेंसी से लोगों का भला कर सकते हैं, समाज का भला कर सकते हैं, लेकिन आपके मन में ये होना चाहिए कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना है जिसके लिए मुझे इतनी पॉलिसी बेचना होगी और इतनी पॉलिसी बेचने के लिए इतने लोगों से मिलना होगा, उनसे ये बात करना होगी। तो इस तरह पूरी की पूरी प्लानिंग आप एक डायरी पर बना लीजिए। तो दोस्तों, आप कभी भी किसी से इंश्योरेंस की बात करते समय घबराएं ना, किसी भी तरह का संकोच ना करें, क्योंकि हर जगह मार्केटिंग हो रही है, हर जगह लोग अपना प्रोडक्ट बेच रहे हैं, हर जगह व्यक्ति पैसा कमाने के बारे में सोच रहे हैं। तो आप भी इस बारे में सोचिए, खूब पैसा कमाइए और हर जगह अपनी मार्केटिंग कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इंश्योरेंस के लिए अवेयर कीजिए, उन्हें इंश्योरेंस के बारे में बताइए, आप खुद ब खुद खूब पैसा कमा लेंगे। तो दोस्तों, सेल्स में कामयाब होने के लिए जो शानदार टिप्स है वो ये है कि जैसे कोई गायक होता है, कोई डांसर होता है, कोई कॉमेडियन होता है, क्रिकेटर होता है, या कोई अभिनेता होता है, डॉक्टर होता है, सीए होता है, इंजीनियर होता है, यानी किसी भी फील्ड का कोई भी व्यक्ति होता है और यदि उसको अपनी फील्ड में कामयाब होना है तो उसे बहुत ही रियाज करना होता है, यानी उसे बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस करना होती है, तभी वो अपनी फील्ड में कामयाब हो पाता है। तो दोस्तों, यदि आप भी अपनी सेल्स फील्ड में कामयाब होना चाहते हैं तो आपको रियाज करना होगा, आपको प्रैक्टिस करनी होगी। तो जिस तरह से हर व्यक्ति अपनी फील्ड में कामयाब होने के लिए प्रैक्टिस करता है, उसी तरह से आप भी अपनी सेल्स की फील्ड में कामयाब होने के लिए प्रैक्टिस कीजिए कि किस तरह से आपको सस्पेक्टिंग करना है, किस तरह से आपको प्रोस्पेक्टिंग करना है, किस तरह से आपको ओपनिंग करना है, ऑब्जेक्शन के क्या जवाब देना आपको। यदि वो व्यक्ति आपको दिन ब दिन टालते रहता है तो आपको उस व्यक्ति से क्या कहना है, यानी आपको इस तरह से सेल्स में जितनी भी चीज़ें होती हैं सबकी आपको खूब प्रैक्टिस करना है, खूब आपको उसका रियाज करना है। और दोस्तों, सबसे अच्छी बात यह है कि आप जो ये प्रैक्टिस करेंगे इसकी आपको इनकम भी मिलेगी, आपको पैसा भी मिलेगा। बाकी किसी भी फील्ड में आप देख लो, कोई भी व्यक्ति प्रैक्टिस करता है, चाहे वो गायक हो, चाहे वो अभिनेता हो, या कॉमेडियन हो, या क्रिकेटर हो, या डॉक्टर हो, कोई भी व्यक्ति हो, उसे प्रैक्टिस का पैसा नहीं मिलता है। लेकिन यदि आप आपकी सेल्स फील्ड में प्रैक्टिस करते हैं तो आपको पैसा भी मिलेगा, क्योंकि प्रैक्टिस आपको मार्केट में जा कर के करना होगी, जिसकी वजह से कोई ना कोई आपका प्रोडक्ट भी खरीद लेगा। तो इस तरह आपकी प्रैक्टिस का आपको पैसा भी मिलेगा।